अबल अटाक से कोहराम मचा दिया है नेतन याहू को समझ नहीं आ रहा कि हिजबुल्ला रे इस्राइल के मिसाइल हेटक्वाटर को कैसे आखर उड़ा दिया उड़ा दिया इस्राइल का मिसाइल हेटक्वाटर पिछले 72 घंटे में हिजबुल्ला के हमलों ने साबित कर दिया है कि जंग के मैदान में हिजबुल्ला लड़ा के इस्राइली सेना पर बहुत भारी साबित हो रहे हैं इसराइली सेना भले ही दावा करे कि उसने दक्षिनी लिबनान में हिजबुला की कमर तोड़ कर रख दी है लेकिन हकीकत में जमीन पर अब बाजी पलटती नदर आ रही है ऐसा लग रहा है कि 11 महीने की जंग में हिजबुला ने पीम नेतन याहू और उनके कमांडरों के वार प्लान को डिकोट करके उसकी धज्जियां उलाना शुरू कर दी है हिजबुला का सबसे ताजा हमला इसराइल के सफाद में हुआ जहां IDF का एक गुप तड़ा मौजूद था दावों के मुताबिक हिजबुला की ड्रोन यूनिट ने इसराइल के सफाद में मौजूद इसराइल के मिसाइल हिटकोटर को तबह कर डाला है इसराइल का दावा है कि इसराइल ने सफाद में एक गुप्त मिसाइल अड़ा बना रखा था जिसमें हजारों की तादाद में मिसाइले मौजूद थी इस बुल्ला ने सटीक और पकी खुफिया जानकारी के अधार पर अचानक भीशन ड्रोन हमले किये हैं जिसमें इसराइल के मिसाइल हेटकोर्टर को पूरी तरहां से उड़ा दिया गया है इस हमले में कैई इसराइली सेनिकों के मारे जाने की भी खबर आ रही है इसराइली सेना ने हिस्बुल्ला के दावों पर कोई प्रतिक्रिया नहीं दी है इसराइली सेना अभी भी दक्षणी लिबनान पर भीशन हमले करने में जूटी है पीम नेतन याहू भी हिस्बुल्ला के हमलों पर चुपी साधे बैठे हैं लेकिन हिजबुल्ला ने यूरोपियन और मिडिलीस्ट के टॉप सूत्रों से पता लगाने का दावा किया है कि उसके हमले से इसराइली सेना को भारी नुक्सान हो रहा है अब आप ये देखिए कि हिजबुल्ला लड़ा के इसराइली मिजाईल डीपो को उड़ाने पर और क्या-क्या दावे कर रहे हैं हिजबुल्ला के दावों के मताविक 15 सितंबर यानि शनिवार को उसने इसराइली सेन्ने अड़े पर हमला किया है इस्बुल्ला ने कहा कि उसने IDF के तोप खाने और मिजाई लिकाई के मुख्याले को पूरी तरहां से बरबाद कर डाला है दावा किया जा रहा है कि लगबक 11 महीने की घज़ा और लिबनान जंग में पहली बार इस्बुल्ला लडाकों ने उत्तरी कमान के मुख्याले और 91 डिविजिन के लोजिस्टिक बेस को निशाना बनाया है हिस्बुल्ला का दावा है कि उसमें ग्रेट प्रकार के दर्जनो रॉकेट और ड्रोन से हमले इस्बुल्ला का हमला होते ही इस्बुल्ला के अवीविम, एलिफलेंट, कोराजिम विरेड, अनमोन, कबजे वाले शहर सफाद, अमूका, डाल्टन और ब्रिये में जोरदार सा हिस्बुल्ला लडाकों ने रोस्यत आलम में इस्बुल्ला का दावा किया है कर चुके हैं, इस्बुल्ला लडाकों ने इस्बुल्ली सेना पर ऐसा खुंखार और बेरहम हमला किया, कि इस्बुल्ला के प्रधान मंत्री नेतन याहू और रक्षा मंत्री यॉफ गैलन्ट के होश वाक्ता हो गया, इस्बुल्ला को रत्ति बर उम्मीद नहीं थी कि हिस् हिस्बुल्ला ने रॉकेट और ड्रोन हमलों से इस्बुल्ला को कमजोर समझना शायद इस्बुल्ली सेना की सबसे बड़ी भूल साबित हो चुकी है। जनरल यजजाग ब्रिक के बयान और चिताबनी दिखाते हैं, जिसमें वो साफ साफ संकेत दे रहे हैं कि हिस्बुल्ला के सफाय के चक्कर में कहीं इस्बुल्ला का ही सफाया न हो जाए। तो इसके गंभीर परिणाम भुगतने होंगे। पाएगी और लेबनान युद इस्बुल्ला के वजूद पर बहुत भारी पड़ सकता है। पिछले सौ घंटे में हिस्बुल्ला ने इस्बुल्ला के गिलॉट बेस में हमला करके 22 इस्बुल्ली सेनी को कुमार डाला है। और अब इस्बुल्ला के सफाग में पूरा मिसाइल हिट्पुर्टर उडाकर हिस्बुल्ला ने इस्बुल्ली सेना की हालत खराब करके रख दी है। अब देखना होगा इस्बुल्ला के हमलों का बदला कैसे लेता है। गाजा में इसराइल ने ताजा हमला किया है और इस हमले में 18 लोगों की जान चली गई। इसराइल के प्रधान मंतरी नेतन याहू ने गाजा में हमले के तेस करने के जो ओर्डर पास किये हैं उसके पीछे के वजह समझना भी बहुत जरूरी है। इस स्पेशल रिपॉर्ट में देखिए नेतन याहू ने इसराइली डिफेंस फोर्स को नया ओर्डर क्या दिया है और कैसे लंबी खीचती जंग को लेकर कहा जा रहा है कि इसका नतीजा बस आने ही वाला है। गाजा में बीच गई मौत की चादर नेतन याहू की फोज का ओप्रेशन सर्वविनाश एक्टिवेट अठारा लोगों की होगी मौत चाली से ज़ादा होगे घायल अब तक 41 हजार से ज़ादा फिलिस्तिनियों की मौत 80 हजार से ज़ादा घायल दुनिया ने ऐसी क्रूर जंग नहीं देखी होगी। गाजा में इसराइली डिफेंस फोस ने ताजा हमला किया है। यह हमला दक्षणी गाजा में हुआ है। इसराइली सेना ने स्कूल को निशाना बना कर जबरदस्त बंबारी की है। जमीन का सीना चीर कर गाजा में जिन्दगी बचानी के जद्दो जहद बता रही है कि ये जंग इन्सानियत पर किस खदर भारी पड़ रही है इसके अलवा खान यूनीस में इसराइल हमा सीद्ध स्थापित फिलिस्थीनियों के लिए बने एक श्रिविर को निशाना बनाया गया इसराइल के प्रधारमत्री बेनियामी नितन्याहू जल्दी में है गाजा को मिठी में मिला देने की जल्दी में नेतनियाहू की फौज ने गाजा पर हमले और तीज कर दिये हैं नेतनियाहू की जल्दी की कई वज़े हैं पहली वज़े ग्यारा महिनों की लंबी जंग से इसराइल की जनता उकता चुकी है दूसरी वज़ा नेतनियाहू को लेकर इसराइल की जनता इस पर विमर्ष कर रही है कि वो बंधक संकर सुलजाने में फेल साबित हुए हैं तीसरी वज़ा नेतनियाहू के खिलाफ उनकी कैबिनेट में भी विरोध की आवाजे उठने लगी हैं चौती वज़ा नेतनियाहू के खिलाफ इसराइल में विरोध प्रदर्शन शुरू हो चुके हैं पांचवी वज़ा इंटरनेशनल बिरादरी से नेतनियाहू पर आम फिलिस्तिनियों की मौत को लेकर सवाल उठे हैं वो लोग जिनका इसे युद्ध से कोई लेना देना नहीं है वो भी जंग के मलवो में कुछ इसकदर दबे हुए हैं जहां रहना तो छोड़िए सांस लेना भी मुश्किल हो रहा है गाजा का हाल यह है वहाँ जीने के लिए जरूरी चीजें तो लगवाख खत्म ही हो गई है मरने के बाद दफनाने तक की जग़ा भी कम पड़ती दिख रही है 23 लाग की आबादी हर पल मौत की आशरंका में जीने को विवर्ष है 7 अक्टूबर 2023 से ही घाजा में तकरीबन हर रोज इसराइली आउपरेशन हो रहा है यह धविराम के लिए कई दोर की बादचित भी बेनतीजा रही है फिलहाल यह जंग कब थमेगी इसके कोई आसार नज़र नहीं आ रहे है यही वज़ा है कि इसराइल के तेल अवीब में बंधकों की रहाई की मांग तेज हो गई है इसराइल में शनिवार को हजारों प्रदाशन कारियों ने सेना मुख्याले और दूसरे सरकारी इमारतों पर धावा बोल दिया इस दौरान परदेशन कारियों ने परधान मंतरी नितनियाहू के खिलाफ नारे बाजी की और गाजा में बंधक बनाए गे सौ से जदा बंधकों की निहाई के लिए हमास के साथ शांती बनाने का दबाव डाला कई लोगों ने समझोता करने में विफलता के लिए पी-म ने तनियाहू को जिमदार ठहराया क्योंकि उन्हें लगा कि युद्ध के दौरान उन्हें सत्ता में बने रहने में मदद मिलेगी इस दौरान पदर्शनकारियों ने शहर के एक पूल पर चक का जाम कर दिया याता याद विवस्ता भी चप हो गई पदर्शनकारियों में अब वो लोग भी शामिल थे जिनके अपने हमास के चंगुल में बंधक है इस दोरान नाराज प्रदर्शन कारियों ने गुलावी धुमे वाले पटाके जला कर और बंधकों की तस्रीरों के साथ अपना विरोध दर्च कराया ये भी कहा कि जब तक बंधकों की रिहाई नहीं हो जाती उनका विरोध प्रदर्शन जारी रहेगा 7 अक्टूबर 2023 को हमास के लड़ाकों ने इसराइल में घुसकर 250 इसराइली और विदेशी नागरिकों को बंधक बना लिया था इसराइल ने युद्ध छेड़ दिया लेकिन बंधक चुड़ाने की कोशश में अब तक 40,000 से ज़दा फिलिस्तिनी मारे जा चुके हैं और जिस हमास के अंतिम आतंकी के मारे जाने तक जंग जारी रखने का ने तन्याहू ऐलान कर रहे हैं वो हमास का आखरी आतंकी अब भी इसराइली डिफेंस फोस की बंदूग की खूली से बहुत दूर दिख रहा है जाहिरे ने तन्याहू मुश्किल में है U.A.E. ने कहा है कि अगर इसराइल अलग फिलिस्तीन देश नहीं बनाता तो वो जंग के बाद के उनके प्लैन का समर्थन नहीं करेंगे U.A.E. के विदेश मंत्री अब्दुल्ला बिन जायद अल्रहान ने सोशल मीडिया पर इसकी जानकारी दी इसराइली पीम ने तर्याहू ने माई में जंग के बाद गाजा के लिए एक प्लैन जारी किया था ने तर्याहू का कहना है कि इसके जरी अगासा का विकास होगा प्लैन जंग खत्म होने की तारीख से लेकर साल 2035 तक के लिए था इसे तीन स्तोरों मेवाटा गया था प्लैन के मताबिक गाजा में इसराइल गब्जे के बाद फिलिस्तीन की सरकार होगी इसे हीवेई साओधी अरब, मिर्श, बहरीन और जौडन जैसे अरब देशों का एक गटबंदन मौनिचर करेगा इसराइली प्लैन में गाजा के पॉर्ट्स में निवेश से लेकर सौर उर्ज़ा और इलेक्टरिक कारों की मैनुफैक्टरिंग जैसी कई योजनाओं का जिक्र है नेतर्याहो की तरफ से गाजा के भविश्र के लिए प्लैन जारी करने के बाद उनके रख्षा मंत्री योग गैलन्ट ने इससे नकात दिया था योग गैलन्ट ने इसराइली पी-म को चेतावनी डी थी कि वो फिलिस्तिनी जमीन पर कभी भी इसराइल का शासन नहीं होने देंगे गैलन्ट का बयान सुनिए हमास के बाद गाजा कास्ति तभी मुम्किन है जब यहां फिलिस्तिन के लोग ही अंतराश्री सबुदाई की मदद से सत्ता संभाले अगर सरकार ने सही समय पर गाजा के लिए हमास का विकल्प नहीं ढूंडा तो इसराइल का मिलिटरी आपरेशन कमजूर पढ़ जाएगा हमास फिर से अपनी जड़े जमाना शुरू करते का नेतनयाहो के समर्थन में खड़े अमेरिका में चुनाओ का माहौल है और बाइडन के पार्टी की विदाई के बाद ट्रम्प सत्तासीन होते हैं तो युद्ध की सूरत पर भी असर पड़ना तैह है स्यूगत अरब अमिराद जैसे देश अमेरिका के कहे में ही काम करते हैं और स्यूगत अरब अमिराद अगर ये कह रहा है कि वो नेतनयाहो के प्लैन से इतिफाक नहीं रखता है तो इसका मतलब है कि अपने समर्थक देशों के बीच ही नेतनयाहो घिर चुके हैं सवाल फिर वही घुम्पिर कर खड़ा होता है कि इसराइल हमास युद्ध आखिर कब तक जहां तक इसराइली बंदकों को हमास के खब्जे से चुड़ाने की बात है या संपून गाजा को जम इंदोज करते ना होगा क्योंकि यहां से नेतनयाहो पीछे हटे तो घर में इसराइली उनके साथ चाहे जो वेवहार करें अरब देश इसराइल के खीचे खड़म को एक कमजोर देश की निशानी से ज़्यादा कुछ नहीं मानेगा जो भविश्र में इसराइल के लिए आज से भी बड़ा संकट पैदा करने वाला हो सकता है